Construct a triangle when three sides are given. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर हमें Three Sides दिए हुए हों तो उनकी मदद से Triangle कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं। एग्जाम्पल है, draw a triangle with measure side BC is equal to 8 centimetre, measure side BA is equal to 6 centimetre and measure side AC is equal to 7 centimetre. तो जब हमें Three Sides Given हो और हमने Triangle construct करना हो तो हम सबसे पहले बेस ड्रॉ करेंगे और वो कौन सी साइड होगी जो लॉन्गेस्ट साइड होगी। तो इसमें से measure side BC longest side है, तो सबसे पहले इसको ड्रॉ करते हैं। मेजर साइड BC 8 centimetre की है, उसको ड्रॉ करने के लिए स्केल ले आएंगे और पेंसिल की मदद से हम 8 सेंटीमीटर की लाइन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। ये 8 सेंटीमीटर की लाइन हमने ड्रॉ कर ली, 0 से लेके 8 सेंटीमीटर तक स्केल के ऊपर। इसके बाद स्केल यहाँ से हटा देंगे। तो अब हम लेंगे कंपास को, बल्कि हमने ये लाइन ड्रॉ की है तो लाइन ड्रॉ करने के बाद हम क्या करेंगे, हम ये स्टेप यहाँ पे लिख लेंगे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में। इस लाइन का नाम है BC जो कि 8 सेंटीमीटर की है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं draw a line segment BC is equal to 8 centimetre. इसके बाद अब हम कंपास ले आएंगे और स्केल के ऊपर हम मेजर करेंगे नेक्स्ट लाइन के लिए। तो नेक्स्ट लाइन हमने कितनी ड्रॉ करनी है, BA line हमने ड्रॉ करनी 6 सेंटीमीटर की, तो इसके लिए कंपास की नीडल नोक यहाँ 0 पे रखेंगे और यहाँ पेंसिल वाली साइड से इसको 6 सेंटीमीटर हम ओपन करेंगे इस तरह से। 6 सेंटीमीटर के इक्वल ओपन करने के बाद स्केल यहाँ से हटा देंगे और कंपास की नीडल नोक को B पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। अब इस स्टेप को भी यहाँ पे लिख लेते हैं, draw an arc with B as centre, draw an arc of radius 6 centimetre. इसके बाद हमने लाइन AC ड्रॉ करनी है जो कि है 7 सेंटीमीटर की। तो अगेन हम स्केल ले आएंगे और कंपास को यहाँ से ले आएंगे। अगेन इसकी नीडल नोक हमने रखनी है 0 के ऊपर और यहाँ से हमने कंपास को खोलना है 7 सेंटीमीटर, क्योंकि अब हमने 7 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी है। इसके बाद स्केल को यहाँ से हटा देंगे और कंपास की नीडल नोक इस C पॉइंट के ऊपर रख लेंगे। C पॉइंट के ऊपर रख के हम एक आर्क ड्रॉ करेंगे जो पिछले आर्क को इस पॉइंट पे कट कर रही है। इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं A और यहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टेप लिख लेते हैं with C as centre, draw an arc of radius 7 centimetre which cuts the previous arc at point A. अब हम स्केल की मदद से पॉइंट A को पॉइंट B के साथ ज्वाइन कर लेते हैं यहाँ से।
इस तरह से। और इसी तरह से पॉइंट ए को पॉइंट सी के साथ भी ज्वाइन कर लेते हैं। तो इस तरह से Triangle कंप्लीट हो जाएगा। इस स्टेप को यहाँ पे लिख लेते हैं, join A to B and C to form the Triangle. इस तरह से हमने थ्री Given Sides की मदद से Triangle A B C construct कर लिया। आज की वीडियो में हमने सीखा construct a Triangle when three sides are Given.